हाइट बढ़ाने के लिए ग्रोथ हार्मोन के इंजेक्शंस कैसे ले सकते हैं? आज के वीडियो में मैं आपको एक ऐसा बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन देने वाली हूँ। इस तरह का इंफॉर्मेशन इंटरनेट पर आपको कहीं पर भी अवेलेबल नहीं होगा। आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपको height increase करनी है और आप थोड़ा बहुत रिस्क ले सकते हो तो human growth hormone के इंजेक्शन कैसे ले सकते हैं। क्या human growth hormone के इंजेक्शन से हाइट बढ़ेगी? क्या human growth hormone के इंजेक्शन ग्रोथ प्लेट क्लोज होने के बाद भी इफेक्टिव है? क्या human growth hormone के इंजेक्शन लेने से कोई साइड इफेक्ट हो सकता है या नहीं? ये सभी क्वेश्चंस और किस तरह से लेना चाहिए ये इंजेक्शन को, ये सभी जानकारी आज के इस वीडियो में, तो इस वीडियो को आखिर तक देखना मत भूलिए। सबसे पहले ये जानते हैं कि human growth hormone ऐसी क्या चीज है और human growth hormone का हाइट से क्या रिलेशन है। तो फ्रेंड्स, human growth hormone एक तरह का हार्मोन है, जैसे आपके बॉडी में टेस्टोस्टेरोन है, ईस्ट्रोजन है, थायराइड हार्मोन है, अलग-अलग हार्मोन्स के अलग-अलग फंक्शन होते हैं। human growth hormone, जैसे कि आपको नाम से पता चल गया होगा, ये बॉडी में अलग-अलग ऑर्गन्स, अलग-अलग टिश्यूज एंड यहाँ तक कि बोन्स के ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। अगर आपकी बॉडी में human growth hormone की कमी हो जाती है तो आप कितनी भी एक्सरसाइज करो, कितने भी विटामिन्स, कितना भी न्यूट्रिशन लो, तो आपकी height increase नहीं होती। यस, ग्रोथ हार्मोन की डेफिशिएंसी अगर आपको होती है तो आप कैल्शियम के सप्लीमेंट्स लो, विटामिन डी थ्री लो, तो भी आपकी height increase नहीं होती। अगर आपकी बॉडी में ग्रोथ हार्मोन कम है तो ये आप कैसे जान सकते हैं? ग्रोथ हार्मोन की डेफिशिएंसी को किस तरह से डायग्नोस किया जा सकता है? देखिए, जनरली ग्रोथ हार्मोन की डेफिशिएंसी को डायग्नोस करने के लिए एक्सरेज और ब्लड टेस्ट किए जाते हैं। वो इसलिए क्योंकि जब हम human growth hormone के इंजेक्शंस देते हैं तो ये डेफिशिएंसी को नजर में रख के डोसेज कैलकुलेट किया जाता है। लेकिन अगर आपको ब्लड टेस्ट नहीं करने हैं या फिर एक्सरे नहीं करना है तो एक सिंपल तरीका है और वो है डिलेड प्यूबर्टी। यस, फीमेल्स में अगर पीरियड्स लेट हो जाते हैं, लड़कों में अगर 20 साल होने पर भी दाढ़ी नहीं आई है, या फिर आपको बहुत ही कम दाढ़ी आती है और शेव करने के बाद जल्दी दाढ़ी के बाल नहीं उगते, तो ये सब अगर आपको हुआ है 20 साल पर भी आपकी प्यूबर्टी स्टार्ट नहीं हुई है, तो इसका मतलब ये है कि आपके बॉडी में ग्रोथ हार्मोन की डेफिशिएंसी है। ग्रोथ हार्मोन की डेफिशिएंसी के लिए ऐसे कौन से स्पेसिफिक ब्लड टेस्ट किए जाते हैं? Very good question. Growth hormone की डेफिशिएंसी के लिए सबसे पहला ब्लड टेस्ट किया जाता है वो है बाइंडिंग प्रोटीन्स के लेवल को चेक करते हैं, जिसमें I G F one check किया जाता है, I G F B P three check किया जाता है ये ब्लड टेस्ट जो है ये चेक करता है कि आपके पिट्यूटरी ग्लैंड जो आपके ब्रेन में है, तो पिट्यूटरी ग्लैंड में ग्रोथ हार्मोन प्रॉपरली रिलीज हो रहा है या नहीं, प्रॉपर अमाउंट में ग्रोथ हार्मोन रिलीज होता है या नहीं, ये ये टेस्ट से पता चलता है। सेकेंडली, आपके बॉडी में इन जनरल ग्रोथ हार्मोन का लेवल कितना है, जैसे कि सेरम टोटल ग्रोथ हार्मोन का लेवल जो है ये ब्लड टेस्ट भी किया जाता है। कुछ ऐसे ब्लड टेस्ट किए जाते हैं ये जानने के लिए कि आपका पिट्यूटरी ग्लैंड जो है ये प्रॉपरली फंक्शन करता है या नहीं। आपका जो पिट्यूटरी ग्लैंड जो ब्रेन में है ये रिस्पॉन्सिबल है आपके सभी हार्मोन्स की एक्टिविटी के लिए, सभी हार्मोन्स के रिलीज के लिए। इसलिए पिट्यूटरी ग्लैंड का प्रॉपर फंक्शन करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। अगर पिट्यूटरी ग्लैंड का फंक्शन प्रॉपर नहीं है तो आपके बॉडी में ग्रोथ हार्मोन की डेफिशिएंसी हो सकती है। तो जनरली पिट्यूटरी ग्लैंड के प्रॉपर फंक्शनिंग के लिए कुछ ब्लड टेस्ट किए जाते हैं, जैसे कि serum cortisol, thyroid, FSH check किया जाता है, प्रोलैक्टिन लेवल चेक किया जाता है, टेस्टोस्टेरोन, ईस्ट्रोजन चेक किया जाता है। कुछ ऐसे स्पेसिफिक ब्लड टेस्ट किए जाते हैं जिससे एग्जैक्टली पता चलता है कि ग्रोथ हार्मोन की डेफिशिएंसी कितनी है, किस तरह की है। उसमें है G H R H arginine test, next है growth hormone stimulation test, next है इंसुलिन टॉलरेंस टेस्ट। ये सभी ब्लड टेस्ट जो मैंने बताए, ये सभी ब्लड टेस्ट करने से पता चल जाता है कि ग्रोथ हार्मोन की डेफिशिएंसी है या नहीं, और अगर डेफिशिएंसी है तो कितनी डेफिशिएंसी है, कितने डोज में ग्रोथ हार्मोन का इंजेक्शन देना चाहिए, और ये ग्रोथ हार्मोन की डेफिशिएंसी जो है क्या ये पिट्यूटरी के प्रॉब्लम, पिट्यूटरी ग्लैंड के प्रॉब्लम की वजह से है या कोई दूसरा रीजन है। ग्रोथ हार्मोन की डेफिशिएंसी के लिए अक्सर एंडोक्रिनोलॉजिस्ट एक्सरेज भी करते हैं, जिसमें बोन डेंसिटी चेक किया जाता है, डीएक्सए, बोन डीएक्सए स्कैन किया जाता है जिससे बोन डेंसिटी पता चलती है, MRI scan of the brain किया जाता है जिसमें एग्जैक्टली पिट्यूटरी ग्लैंड को विजुअलाइज किया जाता है और पता चलता है कि क्या ये ग्लैंड में कोई प्रॉब्लम है, कोई ट्यूमर है, इंफेक्शन है वगैरह। इसके साथ साथ ग्रोथ प्लेट का एक्सरे किया जाता है। इन जनरल अगर छोटे बच्चे का अगर हमको ग्रोथ हार्मोन की डेफिशिएंसी चेक करनी है तो रिस्ट, लेफ्ट रिस्ट जॉइंट का, यानी कि ये लेफ्ट कलाई का एक्सरे किया जाता है जिससे पता चलता है कि इसका जो बोन डेवलपमेंट है वो प्रॉपर है या नहीं। इसके साथ साथ कुछ पेशेंट्स में स्कल का एक्सरे भी किया जाता है। अगर बहुत यंग पेशेंट्स होते हैं और जल्दी इसको डायग्नोज करना है तो स्कल का एक्सरे रिकमेंड किया जाता है। अगर ग्रोथ हार्मोन की डेफिशिएंसी है तो अभी इसका ट्रीटमेंट क्या है, ग्रोथ हार्मोन की डेफिशिएंसी का क्या मेडिकल ट्रीटमेंट है? तो देखिए फ्रेंड्स, ग्रोथ हार्मोन की जो ट्रीटमेंट है वो जनरली 10 साल और 10 साल के ऊपर के पेशेंट्स में ही यूज की जाती है। 10 साल के नीचे के पेशेंट्स में ग्रोथ हार्मोन की डेफिशिएंसी अगर हो भी तो भी इसकी ट्रीटमेंट या फिर इसके इंजेक्शंस नहीं देते। ग्रोथ हार्मोन की थेरेपी या ग्रोथ हार्मोन के इंजेक्शन स्पेशली टर्नर सिंड्रोम के पेशेंट में दिए जाते हैं। ये एक जेनेटिक कंडीशन है, जनरली फीमेल्स में होता है, जिसमें एक क्रोमोसोम यानी एक्स क्रोमोसोम बॉडी में कम होता है, जिसकी वजह से पेशेंट को बहुत ही ज्यादा शॉर्ट स्ट्रेचर होता है। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे एंडोक्रिनोलॉजिकल डिसऑर्डर्स है जिसमें पेशेंट की हाइट बहुत कम होती है और जब हम ग्रोथ हार्मोन के इंजेक्शन देते हैं तो पेशेंट की हाइट प्रॉपर हो जाती है। तो आखिर ये ग्रोथ हार्मोन का इंजेक्शन क्या है और ग्रोथ हार्मोन की थेरेपी क्या है? बेसिकली इसमें ग्रोथ हार्मोन के इंजेक्शन में ग्रोथ हार्मोन ही होता है और ये जो ग्रोथ हार्मोन होता है ये किसी एनिमल से डिराइव नहीं किया जाता। ग्रोथ हार्मोन जो होता है इसको सिंथेटिकली बनाते हैं, यानी आर्टिफिशियली इसको क्रिएट किया जाता है और ये इंजेक्शन फॉर्म में अवेलेबल है। इसको कैसे दिया जाता है? इसको सबक्यूटेनियसली दिया जाता है। जनरली आपने देखा होगा डायबिटीज के पेशेंट्स जो इंसुलिन के इंजेक्शन लेते हैं तो वो जो भी जगह पे लेते हैं तो वो सबक्यूटेनियस रूट है। Generally back of the hand पे दिया जाता है, थाइस पे दिया जाता है, स्पेशली पेट पे दिया जाता है। लेकिन इसकी जो साइट होती है ये अलग अलग हर रोज चेंज करनी होती है। ग्रोथ हार्मोन के जो इंजेक्शन होते हैं वो एक प्रॉपर इसका जिस तरह से इंसुलिन का डोज प्रॉपरली पेशेंट के हिसाब से मीटर किया जाता है, सेम इसी तरह से ग्रोथ हार्मोन के इंजेक्शन का dose as per the patient उसको प्रॉपरली मीटर किया जाता है। ग्रोथ हार्मोन का इंजेक्शन जो है वो डेली लेना पड़ता है, सबक्यूटेनियसली लेना पड़ता है। ग्रोथ हार्मोन का इंजेक्शन लेने का कोई स्पेसिफिक टाइम है? यस, ग्रोथ हार्मोन का इंजेक्शन जनरली सोने से, स्लीपिंग टाइम से वन आवर पहले इसको दिया जाता है, जिससे इसका मैक्सिमम इफेक्ट होता है। क्या ये इंजेक्शन पेनफुल है? नहीं, ये इंजेक्शन बिल्कुल भी पेनफुल नहीं है। सबक्यूटेनियसली दिया जाता है इसलिए बिल्कुल भी दर्द नहीं होता। यस, लेकिन इसके प्रॉपर एसेप्टिक प्रिकॉशंस लेने चाहिए, प्रॉपरली साइट को क्लीन करना चाहिए और ये इंश्योर करना चाहिए कि किसी भी तरह का इंजेक्शन के साइट पर इंफेक्शन ना हो। ग्रोथ हार्मोन इंजेक्शन किस तरह से बॉडी में काम करता है, इसका और हाइट पे किस तरह से असर करता है? देखिए, ग्रोथ हार्मोन के इंजेक्शन हम लोग एज अ रिप्लेसमेंट मेजर देते हैं। अगर बॉडी में ग्रोथ हार्मोन कम है या फिर नहीं बनता तो हम आर्टिफिशियली ग्रोथ हार्मोन के इंजेक्शन देकर बॉडी को सप्लीमेंट करते हैं। सेम जिस तरह से अगर आपके बॉडी में कोई विटामिन की कमी हो जाती है, आप ब्लड टेस्ट करते हो, पता चलता है विटामिन की कमी हो गई है, तो विटामिन की जो भी विटामिन की आपकी बॉडी में कमी हो गई है तो उसके अनुसार डॉक्टर आपको कैप्सूल, टैबलेट या फिर इंजेक्शन प्रिस्क्राइब करते हैं, तो वो जब आप लेते हो तो वो जो कमी है वो पूरी हो जाती है। सेम इसी तरह से ही ग्रोथ हार्मोन का इंजेक्शन होता है। जो भी आपके बॉडी में ग्रोथ हार्मोन की डेफिशिएंसी होती है उसको पूरा कर देता है, उसको रिप्लेस कर देता है। अब ये सुनकर आपके मन में ये ख्याल आया होगा कि जब मैं ग्रोथ हार्मोन के इंजेक्शन लेता हूँ हाइट के लिए तो कब मेरी हाइट बढ़ेगी, कब मुझे रिजल्ट्स दिखने स्टार्ट हो जाएंगे, क्या सच में ये ग्रोथ हार्मोन के इंजेक्शन लेने पर मेरी हाइट बढ़ेगी या नहीं, क्या इसके कोई दूसरे भी अलग इफेक्ट होने वाले हैं जब मैं ग्रोथ हार्मोन का इंजेक्शन लूंगा। तो ये सभी का आंसर मैं आपको बताती हूँ। ग्रोथ हार्मोन के इंजेक्शन जब आप स्टार्ट करते हो तो इनिशियली इसके जो रिजल्ट्स है वो आपको छह महीने में दिखते हैं। यस, इमीडिएटली आपको एक हफ्ते में दस दिन में इसके रिजल्ट नहीं दिखते। इनिशियली छह महीने में आपको इसके रिजल्ट दिखते हैं। जब आपने इंजेक्शन स्टार्ट किया हो तो एक से दो इंच की हाइट आपकी बढ़ सकती है अगले छह महीनों में। ओके, एक वीक में नहीं बढ़ती, अगले छह महीनों में आपकी हाइट एक से दो इंच तक डेफिनेटली बढ़ सकती है। कितने ड्यूरेशन के लिए मुझे ये ग्रोथ हार्मोन के इंजेक्शन लेने पड़ेंगे, कब तक मुझे ये ग्रोथ हार्मोन के इंजेक्शन लेने पड़ेंगे मेरी हाइट के लिए? तो देखिए फ्रेंड्स, ग्रोथ हार्मोन के इंजेक्शन की जो ट्रीटमेंट है वो दो साल से लेकर पांच साल तक के ड्यूरेशन की हो सकती है। अगेन ये पेशेंट टू पेशेंट डिपेंड करता है और पेशेंट की एज के हिसाब से डिपेंड करता है, पेशेंट के बॉडी में कितना ग्रोथ हार्मोन की डेफिशिएंसी है उसके हिसाब से इसका ड्यूरेशन ऑफ ट्रीटमेंट डिपेंड करता है। ग्रोथ हार्मोन के इंजेक्शन लेने पर क्या हाइट के अलावा और कोई मेरे बॉडी में चेंजेस होंगे, क्या कुछ मैं अलग दिखने लगूंगा या फिर ग्रोथ हार्मोन के इंजेक्शन लेने के बाद क्या मैं एलियन की तरह दिखूंगा? नहीं, जब आप ग्रोथ हार्मोन के इंजेक्शन स्टार्ट करते हो तो आपके बॉडी में कुछ चेंजेस डेफिनेटली होते हैं विच इज क्वाइट एक्सपेक्टेड. सबसे पहला तो आपके जूतों की साइज बढ़ती है। यस, आपकी फुट की साइज थोड़ी सी इंक्रीज होती है, जो आपकी पुराने शूज है वो आपको फिट नहीं करते, आपको नए वाले शूज लेने पड़ते हैं, थोड़ी सी बड़ी साइज फुट की लेनी पड़ती है। सेकंड जो इफेक्ट देखा जाता है वो है इंक्रीज इन एपेटाइट। जब कोई पेशेंट ग्रोथ हार्मोन के इंजेक्शन स्टार्ट करता है तो उसकी एपेटाइट बहुत ज्यादा इंक्रीज हो जाती है, बहुत ज्यादा भूख लगती है। लेकिन ऐसे टाइम पे प्रॉपर और न्यूट्रिशियस फूड लेना बहुत ज्यादा जरूरी है, जंक फूड को कंप्लीटली अवॉइड करना है। इसके साथ साथ पेशेंट का वजन भी बढ़ने लगता है। यस, ग्रोथ हार्मोन के इंजेक्शन लेने पर वेट गेन भी होता है, लेकिन वेट गेन इस तरह से होता है कि पेशेंट पतला दुबला पतला दिखता है, सिर्फ height increase होती है लेकिन मोटा नहीं दिखता। वो इसलिए क्योंकि जब आप ग्रोथ हार्मोन के इंजेक्शन लेते हो तो बोन डेंसिटी इंक्रीज होती है जिससे आपका वेट गेन होता है। सेकेंडली आपका लीन बॉडी मास भी इंक्रीज होता है, तो all this contributes to the weight gain. एक बहुत कॉमन क्वेश्चन जो मेरे पेशेंट्स मुझे पूछते हैं कि अगर हमने ग्रोथ हार्मोन के इंजेक्शन लेना बंद कर दिया तो क्या हमारी हाइट फिर से कम हो जाएगी, क्या हमारी हाइट फिर से पहले जैसी हो जाएगी? तो फ्रेंड्स सच में ये बिल्कुल भी लॉजिकल नहीं है। नहीं, अगर आप ग्रोथ हार्मोन के इंजेक्शन बीच में से बंद कर देते हो या आप ग्रोथ हार्मोन के ट्रीटमेंट कंप्लीट करके भी उसको बंद कर देते हो तो आपकी जो हाइट है वो वैसी की वैसी रहेगी, पहले जैसी नहीं हो जाएगी या फिर आपकी हाइट रिड्यूस नहीं हो जाएगी। कुछ पेशेंट्स में यहाँ तक कि मैंने ये भी देखा है कि जब वो ग्रोथ हार्मोन के इंजेक्शंस बंद कर देते हैं तो उनके बॉडी में नेचुरली ग्रोथ हार्मोन का प्रोडक्शन स्टिम्युलेट होता है और बॉडी में नेचुरल ग्रोथ हार्मोन का प्रोडक्शन बरकरार रहता है। एक और क्वेश्चन मुझे पेशेंट्स पूछते हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, क्या हम ग्रोथ हार्मोन के इंजेक्शंस लेंगे तो हम आमिर खान से लेकर कंप्लीटली अमिताभ बच्चन बन जाएंगे? नहीं, आप यहां से लेके यहां नहीं होगे। आपकी हाइट आपके जेनेटिक्स पर ही डिपेंड करेगी। अगर आपके जेनेटिक्स में जो हाइट है उसके तीन से चार इंच आगे पीछे हो सकती है, लेकिन आप डायरेक्टली पांच फीट से लेके छह साढ़े छह फीट तक नहीं हो सकते। जो आपके जेनेटिक्स में जो आपकी height increase है वो ही आपकी होगी, चाहे आप कितने भी सालों तक ग्रोथ हार्मोन के इंजेक्शन लो। चलिए अब इतनी अच्छी अच्छी बातें हो गई ग्रोथ हार्मोन के इंजेक्शन को लेकर, तो क्या इसके कोई साइड इफेक्ट्स है या नहीं? यस।
सबसे जरूरी बात, ये ग्रोथ हार्मोन के इंजेक्शन के बहुत सारे खतरनाक साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। सबसे पहला तो first of all growth hormone की वजह से बहुत सारे पेशेंट्स में कॉमनली ये देखा गया है कि उनको सिवियर हेडेक होता है। इसके साथ साथ उनको सिवियर जॉइंट पेन, जॉइंट में स्वेलिंग होती है, जिसकी वजह से उनको ट्रीटमेंट भी लेनी पड़ती है। ग्रोथ हार्मोन के इंजेक्शन लेने वाले पेशेंट्स में एलर्जिक रिएक्शन भी देखा जाता है। जैसे मैंने कहा कि ये ग्रोथ हार्मोन को सिंथेटिकली प्रिपेयर किया जाता है, ज्यादा से ज्यादा उसको सेफ बनाने की कोशिश की गई है, लेकिन अगर प्रॉपर डोज कैलकुलेट नहीं किया जाता, प्रॉपर पेशेंट का इवैल्यूएशन नहीं किया जाता, तो पेशेंट को सिवियर एलर्जिक रिएक्शन हो सकता है। इसके साथ साथ ग्रोथ हार्मोन के पेशेंट्स, ग्रोथ हार्मोन के इंजेक्शन लेने पर पेशेंट्स में यह भी देखा गया है कि उनका वेट गेन होता है। वेट गेन की वजह से डायबिटीज भी हो सकता है। क्या ग्रोथ हार्मोन के इंजेक्शन लेने से पहले कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए? क्या ऐसा कोई कॉन्ट्रा इंडिकेशंस है ग्रोथ हार्मोन के इंजेक्शन के लिए? यस, अगर आपके फैमिली में किसी भी तरह के कैंसर है, फैमिली हिस्ट्री है आपके फैमिली में कैंसर की, तो आपने ये ग्रोथ हार्मोन के इंजेक्शन नहीं लेने चाहिए। अगर आपने किसी भी तरह की कैंसर की ट्रीटमेंट ली है या आपके बॉडी में किसी भी तरह की गांठ डायग्नोस की है या फिर आपने गांठ निकालने के लिए कोई ऑपरेशन किया है, क्या आपने किसी तरह का मेजर सर्जरी जैसे कोई ट्रांसप्लांट या किसी भी तरह का मेजर ऑपरेशन आपके साथ हुआ है या आपको कोई बड़ा एक्सीडेंट आपके साथ हुआ है, तो ऐसे पेशेंट्स ने बिल्कुल भी ग्रोथ हार्मोन के इंजेक्शन नहीं लेने चाहिए। अगर आपको अस्थमा का प्रॉब्लम है, दमा का प्रॉब्लम है, ब्रीदिंग किसी तरह का ब्रीदिंग प्रॉब्लम है या फिर आपको पास्ट में न्यूमोनिया हो गया है, तो ऐसे पेशेंट्स ने भी ग्रोथ हार्मोन के इंजेक्शन बिल्कुल भी नहीं लेने चाहिए। तो ये थी जानकारी ग्रोथ हार्मोन के इंजेक्शन के बारे में। लेकिन फ्रेंड्स, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात का ध्यान रखिए, अगर आप प्रॉपर डाइट नहीं फॉलो करते, प्रॉपर एक्सरसाइज रूटीन नहीं फॉलो करते, तो कितने भी आप ग्रोथ हार्मोन के इंजेक्शन लो, आपकी हाइट बिल्कुल भी नहीं बढ़ेगी। ग्रोथ हार्मोन के इंजेक्शन तभी इफेक्टिव होते हैं जब आपके ग्रोथ प्लेट्स ओपन है। अगर आपके ग्रोथ प्लेट्स ओपन है या फिर क्लोज होने का प्रोसेस भी स्टार्ट हो गया है और उसी टाइम पे अगर हम ग्रोथ हार्मोन के इंजेक्शन स्टार्ट कर देते हैं तो पेशेंट्स की हाइट जो है वो फटाफट बढ़ती है और काफी अच्छी हाइट बढ़ जाती है। अगर आपको इस तरह के इंजेक्शंस नहीं लेने या आप बहुत ही ज्यादा लेजी हो तो उसके लिए एक height increase का बहुत अच्छा हैक है मेरे पास और वो है एंटीरियर पेल्विक टिल्ट। अभी ये एंटीरियर पेल्विक टिल्ट क्या है, इस पर ऑलरेडी चैनल पे वीडियो पोस्ट कर दिया है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूंगी, तो वो वीडियो आप जरूर देख लीजिए। एंटीरियर पेल्विक टिल्ट एक ऐसी, ऐसा हैक है कि अगर आपका स्पाइन का कर्वेचर प्रॉपर नहीं है, अगर आपका स्पाइन का कर्वेचर सही नहीं है ड्यू टू बैड पोस्चर, तो जस्ट पोस्चर को हम सही करते हैं थ्रू सम एक्सरसाइजेस, तो आपकी हाइट अप टू 2 इंचेस तक बढ़ सकती है। तो एंटीरियर पेल्विक टिल्ट आपको है या नहीं, ये कैसे चेक करना है वो भी मैंने उस वीडियो में प्रॉपर एक डेमो दिया है। एंटीरियर पेल्विक टिल्ट को हम कैसे सही कर सकते हैं और हाइट हमारी दो इंच तक बढ़ा सकते हैं, तो वो एक्सरसाइज भी मैंने वो वीडियो में पोस्ट किए हुए हैं, तो वो वीडियो आपको जरूर देखना है। स्पेशली अगर आप लेजी हो, कोई ज्यादा मेहनत नहीं करना चाहते हाइट के लिए, कोई दवाई कोई इंजेक्शन कुछ नहीं करना चाहते, सिर्फ एक्सरसाइज पर डिपेंड करते हो, तो एंटीरियर पेल्विक टिल्ट वाला वीडियो आपको देखना बहुत ज्यादा जरूरी है। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही। तो अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए stay fit, stay healthy and don't forget to stay awesome. Bye.